दोस्तों आप पिर mobile screen दखिए, पूरे 50,000 का loan amount यहाँ पर offer मुझे दिया गया है, यानि कि ये loan मिल गया है, और इस loan के उपर 30 दिन के लिए कोई भी interest नहीं लगेगा, यानि कि interest free है, इस पैसे को मैं अपने bank account के अंदर transfer करके कही पर भी use कर सकता हूँ, आप देखें बहुत सा अभी के समय में online loan, personal loan का crazy काफी जादा है, कई ऐसे company हैं जो interest लेते हैं, और कई ऐसे company भी हैं, जो zero interest पर loan provide करवाता है, और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कि ऐसा ही loan company के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो company 30 दिन के लिए कोई भी interest आप से नहीं लेता है, 30 दिन के time आपको जो देया जाता है, उस time पर अगर आप payment करते हैं, interest नहीं लगेगा, लेकिन 30 दिन के बाद अगर आप payment करते हैं, तो interest लगेगा, तो के से करकर apply करना है, कौन सा company है, क्या eligibility, क्या criteria है, कितना दिन के लिए loan जो है आपको मिल सकता है, complete information इस वीडियो में मैं आ आप लोगों को बताने वाला हूँ, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, आप लोगों से एक छोटा सरी क्वेस्ट भी करना चाहूंगा, कि अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजि बागी आप लोगों को समझ नहीं आ रहा है, जो कौन सा कंपनी से अपलाई करना चाहिए, तो complete information देखिए, उसके बाद ही लोन के लिए अपलाई कीजिएगा, तो आप लोगों के सामने में अपना mobile screen सबसे पहले clear allow करता हूं, तो आप लोगों को मेरा mobile screen clear यहां पे सो हो रह होगा, वह एक प्रकार का line of credit होगा, यानि कि एक प्रकार का line of credit होगा, जो 30 दिन के लिए interest free रहेगा, जैसे कि company नहीं यहां पे mention कर रहा है, कि 80,000 का जो यहां पे total available limit है, अभी इनका बचा हुआ, और यह huge किये है 20,000, जैसे कि मान लेते हैं कि अगर आपको 1,00,000 का approval मिल जा बिलकुल नहीं लगेगा, जो भी loan amount आप huge कर रहे हैं, उसके उपर bill generate होगा, और उसी में आपको interest लगेगा, और वो भी अगर आप 30 दिन से पहले payment कर देते हैं, तो interest free रहेगा, चलिए, यह तो है details आपको यहां पे, अब यहां पे देखे सबसे important चीज़ है कि time कितना दिन क करना पड़ेगा, क्योंकि अगर time ही नहीं मिलेगा ता payment कैसे करेंगे, और यह NBFC register RBI से authorized company है, यानि कि अगर आप इसका पैसा साई time पर payment नहीं करेंगे, delay करेंगे, तो civil score आपका decrease होगा, तो ध्यान रखना है, यानि कि payment भी आपको time पर करना पड़ेगा, तो इसके लिए ए higher time आपको देखने को मिलेगा, अब ऐसा नहीं है कि अगर आपको 5000 का loan पुरबल आता है, तो आपको 36 महिना का time मिलेगा, वो depend करेगा कि loan amount आप कितना ले रहे हैं, कितना दिन के लिए आपको दिया जा रहा है, उस base पर यहाँ पर जो है time दिया जाएगा, चलिए, clear यहाँ त के वारे में details में समझ लिजे, criteria, interest, हर एक चीज, ताकि आगे चल कर अगर आप apply करें, तो loan आपका reject ना हो, और 90% लोगों का loan इसलिए reject होता है, क्योंकि वो सही criteria के हिसाब से देखते ही नहीं है, और loan के लिए apply कर सकते हैं, चलिए, अब यहाँ पे सबसे जो जरूरी चीज ह वो है कि NBFC से register होना चाहिए, तो इसके about section पे साप साप लिखा है कि हमारा जो company है, वो RBI, NBFC से register company है, minimum loan यह company जो है, एक हजार और जादा से जादा, यह जो company है, यह पाँच लाग तक का loan देता है, ठीक है, अब आपको इतना का जोरृत है, आप उतना ही apply कीजिएगा, बे लगेगा नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है, company को पता है कि 100 लोग अगर loan ले रहे हैं, उसमें से 90 ऐसे लोग होंगे, जो 30 दिन के अंदर payment नहीं कर पाएगा, कुछ ना कुछ प्रोब्लम आ जाएगा, और वो payment नहीं करेगा, और उसके बाद company यहाँ पे जो है interest लेगा, interest कितना ल जादा वो 69% तक जाएगा, तो अगर काफी जादा पैसे की need है, emergency है, तब ही apply कीजिए, मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ, चलिए, आब example में यहाँ पे समझ लेजिए, कि अगर आप इस company से 10,000 का loan approval करा लेते हैं, आपने पूरा process किया, 10,000 का आपको approval मिल गया, तीन महिना के लिए आपको time भी दिया गया, time of free at 3 month, 30 दिन के लिए interest free, यानि कि जो 10,000 आपको loan amount मिला है, उसको अगर आप 30 दिन के अंदर payment करते हैं, तो interest नहीं देना है, लेकिन यहाँ पे time आपको कितना मिला है, तीन महिना का, अब आपके mind में आएगा क्या, कि तीन महिन का time मुझे मिला हुआ है, मैं इस पैसे को कहीं दूसरे जगा जो है, खर्च कर लेता हूँ, बाद में इसका payment करूँगा, तो यहाँ पे starting का अगर interest, suppose that की 12% आता है, तो यहाँ पे processing fees, जो यह जो loan amount है, इसमें आपको 0 लगेगा, लेकिन यहाँ पे total interest जो लगेगा, वो 167 र और total आपको bank account के अंदर जो disverse होगा, जो पैसा receive होकर आएगा, वो पूरा-पूरी 10,000, repayment यहाँ पे करना पढ़ रहा है, 10,167 यानि की लगबग 167 रूपिस, extra आपको यहाँ पे payment करना पढ़ रहा है, लेकिन अब यहाँ पे एक चीज है, जो आप लोगों को समझ नहीं आ 18%, 19% यह 20% rate of interest लगा दिया जाए, तो आपका जो यह interest amount 166 दिखाईजे रहा है, 167 यह बढ़ जाएगा, और आपका जिस भी प्रकार का सिबिल है, उस प्रकार से आपके ओपर interest अपला होगा, जो दिखा रहा है वो होगा नहीं, जल असल यह company का starting का यहाँ पे interest rate है, पर NM के हिसाब से, लेकिन यह आगे चलकर फर्चुलेट होता है, वो हर एक customer के लिए अलग-अलग हो सकता है, हो सकता है कि मैं यहाँ पे जब loan apply करूं, तो मुझे यहाँ पे 13% पे मिले, लेकिन आप जब apply करें, आपको 14% पे मिले, और कोई apply करें, उसको 22% पे मिले, तो आप सारा देख लेना, term, condition, सारा चीज, आपको लगे कि हाँ मैं सही हूँ, इतना interest payable करने के लिए मैं ready हूँ, तब भी आपको जो है line of credit का use करना है, यह तो फिर कर लिजी, अगर आपकी पास पैसा है 30 दिन से पहले, अगर आप payment कर दिजीगा, तो interest free है, company, यहाँ पे जो चीज policy में लिखा है, वह है चीज बता रहा हूँ, अब इस loan को लेने के लिए eligibility क्या है, eligibility भी जरूरी है, अब यहाँ पे देखिए, अगर आप एक वायरतिन नागरिक हैं, और आपका age limit 18 साल पलस है, तभी आप इस company से loan के लिए apply कर सकते हैं, और आपके पास एक income का source होना चाहिए, क् interest भी लगेगा, साथ में company का plenty charge, other charge जो है वो भी लगेगा, वो सब सारा चीज में clear यहाँ पे कर देना चाहता हूँ, चलिए, अब आप कहेंगे कि sir मेरा age limit 18 साल है, मैं Indian हूँ, मैं loan apply करना चाहता हूँ, मैंसे मुझे पैसे की जरूरत भी है, तो अब आपको documents का जरूरत message, जो government से authorize हो और जिसमें आपका address लिखा हुआ हो, उस documents को आप यहाँ पे use कर सकते हो, उसके बाद identity proof में आप यहाँ पे अपना pen card का use करेंगे, जो हाँ, आपका नाम फलना है, यह एक identity proof है, जिसको आप pen card से prove कर सकते हो, उसके बाद income का source भी आपको दिखाना पड़ेगा income का source, यहाँ पे जो है bank statement, ITR यह GST paper दे कर भी आप दिखा सकते हैं कि हाँ, मेरा महिने का इतना income है, मेरा इतना income होता है, तो आपको loan मिल जाएगा, चलिए, आप यहाँ पे यह company कह रहा है कि यह 30 ऐसा city है, जहां कि अगर आप रहने वाले हैं, तो आपका जो approval rate है, वो काफ हैं, हिद्राबाद, चन्य, कोहमबतूर, इंदूर, चन्डीगर, पंचकुला, पिताववरं, विवांडी, जेकापूरं, कोहमबतूर, कोलकता, इलावाद, उदैपूर, जैपूर, लखनव, परताबगर, उसके बाद राची, सिमला, भोपाल, हरिद्वार, एहमदावाद मैंगलोर, यह सब सिटी के अगर आप रहने वाले, तब अपला किजिए, आपका लोन तुरंत अपूर्बल हो जागा, लेकिन अधर सिटी से हैं, तो आपको यहाँ पे थोड़ा जो है, डिले हो सकता है, टाइम यहाँ पे थोड़ा देखने को मिल सकता है, आप यह जो कंप पर्टनर है, वो है SBM Bank, DMI Finance, Vesu Lending, AU Finance Bank, Kestu Finance, उसके बाद चोला Finance and Western Capital, पाच्छो कंपनियों के साथ और इनका टाइप चल रहा है, और इन ही सब कंपनियों से आपको लोन मिलेगा, ठीक है, तो यह किलियर हो गया, अपलिकेशन का नाम तो आप लोगों को सुरू में ही बत आप लोगों को किसी भी अपलिकेशन को सजेस्ट नहीं करता हो, मेरा काम इस सिर्फ आप लोगों को सही इन्फोमेशन देना, सही जनकारी देना, अगर आपको काफी ज्यादा पैसे की नीड है, इमर्जंसी है, तब ही अपलाई कीजिए, अगर आपको किसी कारण बस से इस कि जो भी loan apps के बारे में मैं खुद जो है video create करता हूँ, वो RBI, NBFC से register company होता है, तब ही जाका मैं उस पर video बनाता हूँ, तो मुझे उमीद है उस video को आप देखिएगा, तो आपको समझ आ जाएगा कि हाँ ये loan apps से loan लेना सही रहेगा, ये नहीं, तो मुझे उमीद है ये video आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर video आप लोगों को पसंद आ गया, तो वीडियो को like, share, comment जरूर कीजिएगा, इस video related कोई भी सवाल अगर आपके मन में रह गया है, ये किसी application के बारे में आप जानना चाहते हैं, तो direct आप हमें comment कीजिएगा, या तो फिर direct telegram, instagram, social media के माइदियम से आप हमसे connect हो सकते हो, और मैं कोशिस करूंगा, जो भी आपका problem है, उसका solution हमारी और से दिया जाए, आपको एक static जनकारी मिल सके, तो चलिए friend, मिलते किसी आगले video में,